Hello students, welcome to Nains chemistry channel. आज हम करेंगे पीरियोडिक प्रॉपर्टीज़ का नेक्स्ट लेक्चर। इसमें हम पढ़ेंगे टॉपिक हमारा electron affinity, कौन-कौन से factors हैं जो electron affinity को अफेक्ट करते हैं। हम periodic trends को पढ़ेंगे और उनकी exceptions देखेंगे और कुछ क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा टॉपिक electron affinity. जिसे नेम से इंडिकेट हो रहा है कि हमारे किसी एटम की electron की तरफ जो अफेक्शन है, ठीक है, चाहत है उसकी electron की तरफ, उसको बोलते हैं हम electron. अगर मैं इसको नॉर्मल वे से समझाऊं तो जैसे कि ये हमारा एटम है और ये हमारा electron पड़ा है। अब एटम क्या करेगा, electron को अट्रैक्ट करेगा और electron चले जाएगा इसकी वैलेंस शेल में। जब इसकी वैलेंस शेल में ऐड हो जाएगा तब यहाँ पे कुछ अमाउंट ऑफ एनर्जी रिलीज होगी, उसी को हम बोलते हैं electron affinity. ओके, जो अमाउंट ऑफ एनर्जी रिलीज हुई जब electron हमारी उसकी वैलेंस शेल में चला गया, उसको हम बोलेंगे electron affinity. अब एटम हमारा कैसा होना चाहिए, न्यूट्रल होना चाहिए, isolated, isolated gaseous atom, neutral isolated gaseous atom होना चाहिए। अब इस वर्ड का मैंने आपको मीनिंग कल भी बताया था, जिन्होंने प्रीवियस लेक्चर देखा है उनको तो पता होगा, वहाँ पे मैंने बहुत अच्छे से समझाया है, तो आप देख लेना इसको। तो आइसोलेटेड का मतलब होगा फ्री एटम, आइसोलेटेड एटम का मतलब होता है फ्री एटम। अब फ्री हमारे में जो एटम्स होते हैं वो सिर्फ गैसियस स्टेट में होते हैं। फ्री एटम का मतलब अकेला एटम होना चाहिए। किसी की भी हम प्रॉपर्टीज़ को अगर हम स्टडी करेंगे तो अकेले एटम की प्रॉपर्टी को स्टडी करेंगे। सॉलिड स्टेट में तो हमारे एटम्स बिल्कुल टाइटली पैक्ड होते हैं, सिर्फ एक गैसियस स्टेट ही है हमारी जिसमें हमारे एटम्स फ्री होते हैं, अकेले अकेले होते हैं। तो इसलिए हम आइसोलेटेड गैसियस एटम ही लिखते हैं यहाँ पे। और अगर मैं बात करूँ, यहाँ पे एक मिलती जुलती टर्म है हमारी electron गेन एंथैल्पी। एंथैल्पी को हम केमिस्ट्री में डेल्टा एच से डिनोट करते हैं। ओके, जैसे मैं कोई रिएक्शन लिखूं, यहाँ पे हमने electron ऐड करा, ये बन गया हमारा एनायन, प्लस में हमारी कोई एनर्जी रिलीज हुई, मान लो 140 इलेक्ट्रॉन वोल्ट हुई। अगर इस रिएक्शन के लिए electron affinity की वैल्यू पूछूं तो वो आएगी 140 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। अगर इस रिएक्शन के लिए मैं जब हमारा electron ऐड हुआ और हमारी एनर्जी रिलीज हुई, इस रिएक्शन के लिए मैं इंथैल्पी पूछूं, electron gain enthalpy, electron gain enthalpy, तो वो क्या आएगी, minus one forty electron volt. Minus क्यों आया अब यहाँ पे इंथैल्पी में? माइनस हम तब लगाते हैं जब हमारी रिएक्शन में एनर्जी रिलीज हो रही हो।
ये मैंने आपको कल भी बताया था। और उन रिएक्शंस को हम क्या बोलते हैं? एक्सोथर्मिक रिएक्शंस। ओके, तो यहाँ पे हमारी एनर्जी रिलीज हो रही है, हीट रिलीज हो रही है, तो इसलिए हम यहाँ पे जो इंथैल्पी लिखेंगे, इलेक्ट्रॉन गेन इंथैल्पी, वो नेगेटिव में लिखेंगे और ये जो रिएक्शन होगी हमारी वो एक्सोथर्मिक रिएक्शन होगी। अब आपको क्लियर हो गया। अगर electron affinity पूछते तो हमारी वो आती ये, ये हमारी एक जस्ट टर्म है, ठीक है। और ये हमारी जो इलेक्ट्रॉन गेन इंथैल्पी है वो हमारी रिएक्शन की हीट है कि कितनी हीट उसने रिलीज करी है। ओके, हमेशा याद रखना जो हमारी electron affinity होती है या हमारी इलेक्ट्रॉन गेन इंथैल्पी होती है, इनके जो साइंस होते हैं वो एक दूसरे से ऑपोजिट होते हैं। अगर ये पॉजिटिव होगी तो ये नेगेटिव होगी, अगर ये नेगेटिव होगी तो ये पॉजिटिव होगी, या ये नेगेटिव होगी तो ये पॉजिटिव होगी। ओके, और हमेशा याद रखना जो हमारी electron affinity होती है वो जनरली हमेशा पॉजिटिव होती है और ये जनरली हमेशा नेगेटिव होती है। ओके, इतनी बार नोट डाउन कर लो। तो अगर मैंने आपको और सिंपल वे में बताना हो तो electron affinity हमें क्या बताती है? ये हमें बताती है कि किसी एटम की electron को एक्सेप्ट करने की कितनी टेंडेंसी है, ठीक है। ये सब जो बातें मैं बोल रही हूँ डिफरेंट डिफरेंट वे से समझा रही हूँ, ये आपको समझना बहुत ज़रूरी है, तभी आपके कंसेप्ट्स क्लियर होंगे, आगे आप कंसेप्ट लगा पाओगे। वरना आपको डेफिनेशन तो आप सभी बुक से पढ़ ही लेते हो, आपको चीज़ें तब क्लियर होंगी जब एक चीज़ को आप डिफरेंट वे से समझोगे, तभी आप चीज़ों को एक्सप्लेन कर पाओगे, आगे अच्छे से समझ पाओगे। तो हमारी electron affinity और क्या होती है, क्या बताती है ये हमें एटम की कि कितनी टेंडेंसी है electron को एक्सेप्ट करने की। अगर हमारी electron affinity की वैल्यू ज़्यादा आती है, इसका मतलब हमारे उस एटम की electron को एक्सेप्ट करने की टेंडेंसी ज़्यादा है। अगर हमारी electron affinity की वैल्यू लो आती है तो मतलब किसी एटम की electron को एक्सेप्ट करने की टेंडेंसी लो है। ओके, ये बात आप इतनी नोट डाउन कर लीजिए। तो अब मैं आपको सिर्फ electron affinity के बारे में एक्सप्लेन करूंगी। इलेक्ट्रॉन गेन इंथैल्पी उससे बिल्कुल ऑपोजिट है, ध्यान रखिएगा। अगर मैं बोलूँ इस electron affinity की वैल्यू पॉजिटिव आ रही है, इसका मतलब हमारी जो हीट है वहाँ पे रिलीज़ हो रही है, इसका मतलब इलेक्ट्रॉन गेन इंथैल्पी की वैल्यू नेगेटिव है। इसी तरह से वाइस वर्सा। तो मैं electron affinity एक्सप्लेन कर रही हूँ, गेन इंथैल्पी पूरा ऑपोजिट है इससे, ठीक है, मतलब साइंस हमारे ऑपोजिट आएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सक्सेसिव electron affinities.
अगर हम एक एटम में इलेक्ट्रॉन को ऐड करें और आयन बनाएं, उसमें जो एनर्जी रिलीज होगी उसको हम बोलेंगे electron affinity फर्स्ट। सेकंड में क्या होगा, अब हमारा एनायन बन गया है, अब हम इसमें इलेक्ट्रॉन ऐड करवा रहे हैं। अब देखो ये एनायन है, इसके पास ऑलरेडी एक इलेक्ट्रॉन ज़्यादा है। अब ये इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करना चाहेगा? नहीं करना चाहेगा, क्योंकि इसके पास ऑलरेडी पहले से इलेक्ट्रॉन पड़ा हुआ है। तो ये क्या, तो यहाँ क्या होता है, इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन रिपल्शन स्टार्ट हो जाती है, इलेक्ट्रॉन ऐड नहीं होना चाहता। अब अब इसको हमें ऐड करवाने के लिए एनर्जी देनी पड़ेगी। इसका मतलब जो हमारी electron affinity की वैल्यू होगी, जैसे यहाँ पे तो हमारी electron affinity की वैल्यू पॉजिटिव आ रही थी, यहाँ पे जो electron affinity की वैल्यू आएगी वो आएगी नेगेटिव। मतलब हमारी बहुत कम अमाउंट ऑफ एनर्जी रिलीज होगी, ज़ीरो से भी कम। ओके, अब ऐसे ही अगर मैं बात करूं टू नेगेटिव में मैंने एक और इलेक्ट्रॉन ऐड करना है, फिर से हमें और भी ज़्यादा अमाउंट ऑफ एनर्जी उसको देनी पड़ेगी, देनी पड़ेगी। तो इसका मतलब हमें हमारी जो electron affinity की वैल्यू होगी वो नेगेटिव आएगी। समझ रहे हो बात? यहाँ पे हमारी एनर्जी रिलीज हुई है तो हमारी electron affinity की वैल्यू पॉजिटिव आई है। यहाँ पे हमें एनर्जी रिक्वायर्ड है, रिक्वायर्ड है मतलब हमें देनी पड़ेगी एनर्जी, हमें एनर्जी की ज़रूरत है, तभी इलेक्ट्रॉन ऐड हो पाएगा, ऐसे ऐड नहीं हो पाएगा। तो आयनाइजेशन इंथैल्पी में तो ऐसा कोई फंडा नहीं था, उसमें सारी वैल्यूज पॉजिटिव आती थी। लेकिन electron affinity की बात करें, जो हमारी फर्स्ट electron affinity होती है वो हमेशा हमारी पॉजिटिव होती है। जो हमारी सेकंड electron affinity की वैल्यू होती है वो हमेशा ऑलवेज नेगेटिव होगी, और थर्ड की भी। ओके, इतनी बार नोट डाउन कर लो कि हमेशा जो एफिनिटी की वैल्यू होती है वो यहाँ पे फर्स्ट स्टेप में अगर हमने न्यूट्रल एटम में इलेक्ट्रॉन को ऐड करना है तब तो हमारी पॉजिटिव आएगी, लेकिन जब हमने पॉलीवेलेंट एनायन में हमने ऐड करना है इलेक्ट्रॉन को तो हमारी वैल्यूज हमेशा नेगेटिव आएंगी। न्यूट्रल एटम में ऐड करेंगे इलेक्ट्रॉन को value positive, polyvalent ion anion बन गए जब हमारे तो हमें एनर्जी देनी पड़ेगी तो वैल्यू नेगेटिव। इतना जल्दी से नोट डाउन। अब हम factors की बात कर लेते हैं। अगर मैं यहाँ पे इलेक्ट्रॉन गेन इंथैल्पी आपसे पूछती वो ऑपोजिट होती। यहाँ पे क्या हो रहा है, हमें हमारी एनर्जी रिलीज हो रही है, इसका मतलब delta H electron gain enthalpy की वैल्यू नेगेटिव आती, इलेक्ट्रॉन गेन इंथैल्पी की वैल्यू यहाँ पे क्या आती, पॉजिटिव, क्योंकि हमें हीट एनर्जी रिक्वायर्ड है। ठीक है, यहाँ पे हमें एनर्जी रिक्वायर्ड है, हमें एनर्जी देनी पड़ रही है तो पॉजिटिव आती है, यहाँ पे भी पॉजिटिव आती है। ठीक है, तो इसको रिलेट करते रहना इलेक्ट्रॉन गेन इंथैल्पी को साथ साथ में। अब हम बात कर लेते हैं factors affecting electron affinity.
कौन कौन से factors हैं जो electron affinity को अफेक्ट करते हैं, उसकी वैल्यूज़ को अफेक्ट करते हैं। फर्स्ट है हमारा एटॉमिक साइज। अब खुद देखिए आप, हमारा यहाँ पे साइज बड़ा है, यहाँ पे हमारा electron बड़ा है। अब इसको अट्रैक्ट करना है इसको, तो इसका मतलब यहाँ पे डिस्टेंस ज़्यादा होगा, डिस्टेंस ज़्यादा होगा तो उसको इतने अच्छे से अट्रैक्ट नहीं कर पाएगा, इतने अच्छे से अट्रैक्ट नहीं कर पाएगा तो जो हमारी एनर्जी रिलीज होगी वो कम होगी। अगर अट्रैक्शन ज़्यादा हो तो एनर्जी ज़्यादा बाहर निकलती है, अट्रैक्शन अगर कम हो तो एनर्जी कम बाहर निकलती है। तो याद रखना ये बात। तो हमारी जो electron affinity होगी वो इन्वर्सली प्रोपोर्शन होगी हमारे एटॉमिक साइज के। क्या होगा, यहाँ पे जो अट्रैक्शन है वो कम होगी, उसकी वजह से जो हमारी एनर्जी रिलीज होगी वो कम होगी, electron affinity कम होगी। ओके, इतनी बात नोट डाउन कर लो। सेकंड, अगर हम बात बोलें न्यूक्लियर चार्ज की, न्यूक्लियर चार्ज हमारा जो atomic number पे डिपेंड करता है। अगर हमारा न्यूक्लियर चार्ज ज़्यादा होगा, मतलब यहाँ पे हमारे एटम के पास पॉजिटिव चार्ज हमारा ज़्यादा होगा, तो हमारा electron उतना ही ज़्यादा अट्रैक्टेड होगा, ठीक है, उतना ज़्यादा अट्रैक्ट होगा उसके साथ, ठीक है। इसका मतलब वहाँ पे एनर्जी ज़्यादा रिलीज होगी, एनर्जी ज़्यादा रिलीज का मतलब electron affinity की वैल्यू ज़्यादा होगी। तो हमारा चार्ज इंक्रीज करने पे हमारी जो एफिनिटी की वैल्यू होती है electron, उस वो भी ज़्यादा हो जाती है, इसलिए nuclear charge is directly proportional to electron affinity. Okay, charge ज़्यादा हुआ, electron की जो अट्रैक्शन है वो ज़्यादा हुई, तो एनर्जी हमारी ज़्यादा रिलीज हुई, तो हमारे जो न्यूक्लियर चार्ज है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शन होता है electron affinity के। ओके, अब अगर लास्ट बात करें हम इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की, जितनी भी हमारी स्टेबल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशंस होती हैं, आपको पता है ना स्टेबल कौन सी होती है, अब तो आपको पता लग गया होगा, half filled and fully filled. Half filled कौन कौन सी हमारी, P three, D five, F seven और fully filled P six, D ten, F fourteen या एस टू बोल सकते हो आप यहाँ पे, ठीक है। एस यहाँ पे हम काउंट नहीं करते हैं हाफ फिल्ड में उसको, क्योंकि उसका कोई अफेक्ट नहीं पड़ता है इतना ज़्यादा। अब अगर बात करें इनस्टेबल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशंस की, तो क्या होता है, स्टेबल होने की वजह से ये electron को एक्सेप्ट ही नहीं करते हैं। ऐसे एटम्स जिनकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन पहले से ही स्टेबल है, वो क्यों करना चाहेंगे electron को एक्सेप्ट, वो नहीं करते हैं। वो नहीं करेंगे तो कौन सी एनर्जी रिलीज होगी, जब एक्सेप्ट ही नहीं करेंगे तो उनकी एनर्जी ऑलमोस्ट ज़ीरो होती है या बहुत बहुत लेस होती है, वेरी वेरी लेस।
ओके, या ऑलमोस्ट ज़ीरो होगी, मतलब अप्रॉक्सीमेटली ज़ीरो होगी, या बहुत ही ज़्यादा कम होगी। किनकी? जिनकी हमारी स्टेबल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होगी, या तो फुली फिल्ड होंगे या तो हाफ फिल्ड होंगे। अभी क्वेश्चंस करेंगे उससे ज़्यादा समझ में आ जाएगा। अभी ये हमारे जो factors हैं इनको आप नोट डाउन कर लीजिए। एटॉमिक साइज हमारा इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, न्यूक्लियर चार्ज हमारा डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, और हमारी स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन हमारी ऐड करती ही नहीं है electron को। ठीक है, लिख लीजिए। हम पीरियोडिक वेरिएशंस को किस टाइप से देखते हैं? Along the period and down the group. ये पीरियड, ये groups. Okay, along the period क्या होता है हमारा? न्यूक्लियर चार्ज इंक्रीज होता है। न्यूक्लियर चार्ज इंक्रीज होने से अट्रैक्शन ज़्यादा होगी, ज़्यादा एनर्जी रिलीज होगी, तो electron affinity की वैल्यू भी हमारी ज़्यादा होगी। इतनी बात क्लियर है? ये बात हम पहले से करते आ रहे हैं। डाउन द ग्रुप क्या होगा हमारा? शेल नंबर इंक्रीज करता है। शेल नंबर इंक्रीज करने से एटॉमिक साइज इंक्रीज करेगा, एटॉमिक साइज इंक्रीज करेगा। अब एटम हमारा बड़ा होता जाएगा, इसका मतलब जो electron का डिस्टेंस है न्यूक्लियस से वो हमारा ज़्यादा होता जाएगा, डिस्टेंस ज़्यादा होता जाएगा, अट्रैक्शन कम होती जाएगी, अट्रैक्शन कम होती जाएगी, electron affinity की वैल्यू कम होती जाएगी। क्यों? क्योंकि हमारी कम अमाउंट ऑफ एनर्जी रिलीज होगी। ओके, तो डाउन द ग्रुप हमारी electron affinity लो होगी। ये तो बात होगी नॉर्मल, इसको आप नोट डाउन कर लो। अब बात अगर हम करें exceptions की, तो हम पहले पीरियड में देख लेते हैं। जैसे हमारा है lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine and neon. हमारा ये पीरियड नंबर टू। यहाँ पे हम अब क्या बात कर रहे हैं? Exceptions की। Exceptions है हमारी। यहाँ पे देखिए हमारा क्या होना चाहिए था, यहाँ पे electron affinity की वैल्यू इस साइड इंक्रीज होनी चाहिए थी, क्योंकि हमारा चार्ज इंक्रीज हो रहा है, चार्ज इंक्रीज हो रहा है ना, इसके लिए plus three, plus four, plus five, plus six, plus seven, plus eight, plus nine and plus ten. But आप इतना तो सोच सकते हो ना, ये क्या है हमारी noble gas. Noble gas electron को एक्सेप्ट ही नहीं करती है, electron को एक्सेप्ट नहीं करेगी तो यहाँ पे वैल्यू कैसे आएगी, इनकी वैल्यू तो बिल्कुल ही जीरो होती है electron affinity की। इसका मतलब इसमें कुछ ना कुछ exception, exceptions क्यों आएंगी? फर्स्ट बात तो यही है हमारी, जितनी भी नोबल गैसेज होती हैं वो electron को कभी एक्सेप्ट नहीं करती हैं, इसलिए electron affinity की वैल्यू उनके लिए हमेशा ज़ीरो होती है। ये बात तो आप नोट डाउन कर ही लीजिए। दूसरी बात अगर मैं बोलूँ, यहाँ पे हम इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखें, यहाँ पे भी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की वजह से ही हो ना टू पी सिक्स होती है, तो अब क्यों ये electron को एक्सेप्ट करेगा, इसके पास जगह ही नहीं एक्सेप्ट करने के लिए, ठीक है, तो इसलिए इसकी वैल्यू ज़ीरो होती है। अब इनकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिख के देखते हैं कि किसकी अब वैल्यू ज़्यादा होगी, किसकी कम होगी, कहाँ हमारी exceptions आ रही हैं। तो देखिए इसकी होगी one S two, two S one, one S two, two S two, one S two, two S two, and two P one, इसकी two P two, two P three, यहाँ पे two P four, two P five, two P six. Okay, अब यहाँ पे आपको फिर से वही वाली जो हमने कल ionisation energy में देखी थी ना, एक तो हमारी बेरिलियम वाली इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, एक तो हमारी नाइट्रोजन वाली कॉन्फ़िगरेशन। ये क्या है, two P three, P three मतलब हाफ फील्ड इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है। यहाँ पे एस टू, एस टू मतलब फुली फील्ड इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है। एस में हमारे टू ही इलेक्ट्रॉन्स होते हैं ना, और पी में हमारे सिक्स इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। तो अगर हमारा इस तरह से फील्ड है, इसको, इसको हम बोलते हैं हाफ फील्ड है, तो हाफ फील्ड हमारी स्टेबल होते हैं। इन दोनों की स्टेबल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होने की वजह से इनकी जो वैल्यू होती है अप्रॉक्सीमेटली ज़ीरो आती है। ओके, तो हमारा ट्रेंड होना चाहिए था कि यहाँ पे जो वैल्यू है इस तरह से हमारे ये ट्रेंड हमारा इस टाइप से होना चाहिए था, लेकिन हमारा जो राइट ट्रेंड है वो मैं यहाँ लिख रही हूँ, सबसे कम तो होगी हमारी नियॉन की, नियॉन की सबसे कम होगी ना, क्योंकि नोबल गैस है, इसकी तो है ही ज़ीरो, इसकी अप्रॉक्सीमेटली ज़ीरो है, लेकिन इसकी तो बिल्कुल ही ज़ीरो है। सेकंड अगर हम बात करें यहाँ पे कौन आएगा, हमारी इस साइड जो है electron affinity इंक्रीज कर रही है, मतलब इसकी इससे तो ज़्यादा होगी, अप्रॉक्सीमेटली ज़ीरो वैल्यूज़ है इसकी, लेकिन जो बेरिलियम है उसकी कम होगी और नाइट्रोजन की ज़्यादा होगी, क्योंकि इस साइड हमारा चार्ज इंक्रीज कर रहा है, electron affinity की वैल्यू इंक्रीज करती है। स्टेबल होने की वजह से भी इसकी जो वैल्यू है वो अप्रॉक्सीमेटली ज़ीरो आई है, लेकिन एज कम्पेयर टू बेरिलियम तो वो ज़्यादा ही होगी। तो यहाँ पे आएगा नाइट्रोजन, फिर आएगा हमारा बेरिलियम, फिर हमारा नॉर्मल ट्रेंड जैसे बचा क्या हमारा lithium, boron, carbon, oxygen and fluorine. ठीक है, ये है हमारा राइट ट्रेंड। यहाँ पे भी अब वैल्यूज़ में थोड़ा फ़र्क आ जाता है। ये जो सब वैल्यूज़ होती है, मैं आपको पहले बता दूँ, ये जो सब वैल्यूज़ कैलकुलेट करते हैं ना हम आयोनाइजेशन एंथैल्पी की, electron affinity की, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी की, ये सब एक्सपेरिमेंटल वैल्यूज़ होती हैं। सबसे पहले एक्सपेरिमेंटल वैल्यूज़ आती हैं, उनकी जो स्टोरीज होती हैं कि ऐसी वैल्यू क्यों आई होगी, ऐसी क्यों आई होगी, कौन-कौन से factors लगे होंगे, वो बाद में बनती हैं। ठीक है, तो यहाँ पे भी देखा कि इसकी जो वैल्यू आ रही है लिथियम की, वो बोरोन से ज़्यादा आ रही है। electron affinity जो है लिथियम की वो बोरोन से ज़्यादा है। तो ऐसा क्यों हुआ, फिर उन्होंने एक्सप्लेन किया। तो यहाँ पे आप लिख लो पहले तो, तो लिथियम की जो वैल्यू आएगी वो बोरोन से ज़्यादा होगी। ठीक है, अगर मैं सही से ट्रेंड लिखूं, यहाँ लिख देती हूँ, ताकि आप नोट डाउन सही से कर पाओ। सबसे पहले आएगा हमारा नियॉन, फिर आएगा हमारा नाइट्रोजन, फिर बेरिलियम, फिर बोरोन, फिर लिथियम, फिर ऑक्सीजन, फिर फ्लोरीन। ओके, इस टाइप से आएगा हमारा ट्रेंड किसका, electron affinity का। सबसे ज़्यादा होगी यहाँ पे फ्लोरीन की, पीरियड नंबर टू में। अब यहाँ पे लिथियम की ज़्यादा क्यों हो गई, अब ध्यान से देखो, जब लिथियम हमारा एक इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट कर लेगा तो यहाँ पे पहले तो इसकी कॉन्फ़िगरेशन टू एस वन थी, एक इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट कर लेगा, यहाँ पे क्या हो जाएगा टू एस टू, ये क्या बन गई, stable electronic configuration, fully filled हो गई ना। एस में हमारे टू ही इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, ठीक है। अब स्टेबिलिटी कौन नहीं चाहता, इसलिए उसकी जो अफेक्शन है टुवर्ड्स द इलेक्ट्रॉन वो बढ़ गई एज कंपेयर टू हमारा बोरोन। बोरोन में देखो अगर एक पहले इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है one S two, two S two, two P one, एक इलेक्ट्रॉन इसने एक्सेप्ट कर भी लिया तो ज़्यादा से ज़्यादा क्या कर लेगा, टू पी टू हो जाएगा। टू पी टू कोई स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन थोड़ी है, टू पी थ्री होते तब भी हम मानते। तो इसकी जो अफेक्शन है टुवर्ड्स इलेक्ट्रॉन वो एज कंपेयर टू लिथियम कम हो जाती है, इस वजह से हमारी जो लिथियम की electron affinity की वैल्यू होती है वो ज़्यादा हो जाती है। समझ गए इतनी बात। ऐसे ही हमारा थर्ड पीरियड में आएगा, इनकी वैल्यूज़ फिर भी कुछ ना ज़ीरो से अप्रॉक्स थोड़ी ज़्यादा हो जाती हैं, लेकिन जो हमारा बेरिलियम वाले पूरा का पूरा ग्रुप है, जैसे क्या था हमारा बेटा मांगे कार सेंट्रो, ठीक है, इनकी वैल्यूज़ अप्रॉक्सीमेटली ज़ीरो ही आती हैं, हमेशा याद रखना ये वैल्यूज़। ओके, इनकी electron affinity की वैल्यूज़ जो हमारी बेरिलियम फैमिली है उनकी अप्रॉक्सीमेटली ज़ीरो ही आती हैं, इसकी कुछ ना कुछ फिर भी आ जाएगी ज़ीरो से थोड़ी सी ज़्यादा हो गया। आप अपनी बुक में, अभी मैं नोट्स दूंगी जब आपको, उसमें देखना कि कुछ ना कुछ वैल्यूज़ फिर भी हैं। अब हम बात करें अगर ग्रुप की एक्सेप्शंस की, इतना नोट डाउन करो जल्दी से, ये नोट डाउन कर लो, ये बात नोट डाउन कर लो, ये बात नोट डाउन कर लो। ये छोटी छोटी बातें हैं लेकिन ये नोट डाउन करना बहुत ज़रूरी है, तभी आपका बेस क्लियर होगा, आगे आपको बातें तभी समझ में आएंगी। कॉम्पिटिटिव में भी आपको यही क्वेश्चंस आते हैं इसी तरह से कि बताओ इसकी इलेक्ट्रो किसकी electron affinity ज़्यादा है किसकी कम है, तो आपको अगर exceptions पता होंगी आप तभी कर पाओगे, ठीक है। तो एक्स्ट्रा पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, आप अगर बीएससी को ही सही से पढ़ लोगे, छोटी छोटी चीज़ों का ध्यान रखोगे, ऊपर ऊपर से नहीं पढ़ोगे, तो आपको यहीं पे सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, बाद में आपको कोचिंग में भागने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो यहीं पर आप अच्छे से हर चीज़ को नोट डाउन करा करो। तो कर लीजिए। हमारी एक्सेप्शन कहाँ आती है, group number fourteen, fifteen, group number fourteen, fifteen, sixteen and seventeen में। ग्रुप नंबर फोर्टीन क्या था हमारा, केमिस्ट्री सर गिव्स संकी प्रॉब्लम्स, ठीक है, carbon, silicon, germanium, tin and lead. Okay, इसी तरह से नाइट्रोजन, ऑक्सीजन एंड फ्लोरीन। नहीं पसंद ऐसे सब भाई, nitrogen, phosphorus, arsenic, antimony and bismuth. O style से तेल पॉलिश। पोलोनियम को हम नहीं लेते क्योंकि ये हमारा रेडियो एक्टिव है।
ठीक है, लिख लेना इसको, इस, इसके साथ हम कंपेयर नहीं करेंगे। नेक्स्ट है फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन। ठीक है, नोबल गैसेस तो पता ही है आपको, उसकी वैल्यू हमेशा ज़ीरो होगी क्योंकि वो इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट ही नहीं करते। यहाँ पे इन चारों हमारे ग्रुप्स में ये जो फर्स्ट टू वैल्यूज़ हैं ये एक्सेप्शन बन जाती हैं। कैसे? देखो, डाउन द ग्रुप हमारी electron affinity क्या होनी चाहिए, डिक्रीज होनी चाहिए। हमने पढ़ा ना एटॉमिक साइज इंक्रीज होगा तो electron affinity की वैल्यू डिक्रीज होगी। तो ट्रेंड क्या होना चाहिए हमारा, सबसे ज़्यादा इसकी, उसके बाद इसकी, उसके बाद इसकी, इसमें सभी में इसी तरह से ट्रेंड होना चाहिए। लेकिन ट्रेंड होता क्या है, ये हमारे जो ऊपर वाले दो एलिमेंट्स होते हैं इनकी जो electron affinity होती है ये फर्स्ट वाले से ज़्यादा हो जाती है, मतलब ये इस टाइप से हो जाते हैं। अगर मैं ट्रेंड लिखूँ आपको, यहाँ पे लिख देती हूँ मैं सबका। ग्रुप नंबर 17 की बात करें, सबसे ज़्यादा electron affinity की वैल्यू क्लोरीन की, फिर फ्लोरीन की, फिर ब्रोमीन की, फिर आयोडीन की। और क्लोरीन की हमेशा याद रखना electron affinity की वैल्यू हाईएस्ट होती है। ठीक है, अभी मैं आपको रीज़न भी बताती हूँ, पहले लिख लो। इसका ट्रेंड अगर हम लिखें, सबसे पहले आएगा सल्फर आएगा, ठीक है, सल्फर, फिर ऑक्सीजन, सिलेनियम, टेल्यूरियम, ओके। यहाँ पे अगर हम फाइंड आउट करें तो यहाँ पे आता है phosphorus, nitrogen, arsenic, antimony and bismuth. यहाँ पे बात करें silicon, carbon, germanium, tin and lead. Okay, ये हमारे ट्रेंड्स आते हैं। यहाँ पे कहानी थोड़ी और उलट पुलट हो जाती है। ये जो ऑक्सीजन है इसकी सल्फर से तो कम होती ही है, लेकिन बाकी एलिमेंट से भी कम हो जाती है। एक्सपेरिमेंटल वैल्यूज देखी उन्होंने, यहाँ से क्वेश्चन तभी बहुत ज़्यादा बनते हैं, मैंने सेट और पीजीटी के एग्जाम्स में देखा है, तो यहाँ पे इसका ट्रेंड पूछ लेते हैं। तो ऑक्सीजन की जो वैल्यू होती है एक्सपेरिमेंटली देखा गया, वो सल्फर से भी कम होती है और बाकी एलिमेंट्स अपने जो अपनी फैमिली के एलिमेंट्स होते हैं उनसे भी कम होती है। तो यहाँ पे जो ट्रेंड आता है वो इस टाइप से आता है, देखो ये आ जाएगा यहाँ पे लास्ट में ऑक्सीजन, ये आएगा हमारा इसका ट्रेंड। अब ये इस टाइप से ट्रेंड क्यों करते हैं, ये सेकंड वाले की electron affinity फर्स्ट वाले से ज़्यादा क्यों हो जाती है? देखिए जो हमारा फ्लोरीन है, यहाँ पे मैं समझा देती हूँ, सभी का सेम है, ठीक है, एक्सप्लेनेशन सभी के लिए सेम है। फ्लोरीन में देखो बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है ये, है ना, आपको पता है इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बहुत ज़्यादा है। तो ये क्या करता है, शेयर पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट करता है। अब ये अट्रैक्ट तो कर लेता है क्योंकि इसके पास न्यूक्लियर चार्ज ज़्यादा है, ठीक है, यहाँ पे इसके इलेक्ट्रॉन्स होंगे, न्यूक्लियर चार्ज ज़्यादा है तो अट्रैक्ट तो करेगा ही ये। वैसे भी इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा है तो शेयर पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट करने की टेंडेंसी ज़्यादा है, तो इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट तो कर लिया, लेकिन अब उसको रखेगा कहाँ पे, इसके पास स्पेस तो है ही नहीं रखने के लिए। यहाँ पे स्पेस बहुत कम होता है, यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक रिपल्शंस बहुत बढ़ जाती हैं।
इलेक्ट्रॉनिक, अब हम यहाँ पे इलेक्ट्रॉन जब ऐड कर देते हैं तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन रिपल्शंस बहुत ज़्यादा हो जाती हैं। इसका मतलब उसके पास स्पेस ही नहीं है उसको रखने के लिए। अब इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट करा तो उसको रखो भी ना, लेकिन ये जो हमारा क्लोरीन है ये अट्रैक्ट भी करता है और वो रख भी लेता है, इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट कर भी लेता है, ठीक है, क्योंकि इसके पास जगह है, ठीक है, इसका साइज इससे थोड़ा लार्ज होता है, ओके। बाकियों में तो बहुत ही लार्ज होता है, बाकियों में इसलिए हमारा कोई लड़ाई नहीं होती, इसमें यहाँ इन दोनों में इसलिए लड़ाई होती है, इनमें जो साइज़ का जो डिफरेंस है बहुत कम होता है, इनमें फिर डिफरेंस ज़्यादा ही होता है, इलेक्ट्रॉन ज़्यादा, इलेक्ट्रॉन का डिस्टेंस जो होगा न्यूक्लियस से बहुत ज़्यादा ही दूर होगा, यहाँ पे कोई फंडा नहीं है। जो लड़ाई होती है इन दोनों एलिमेंट्स में होती है, ठीक है। यहाँ पे लड़ाई क्यों हुई, इसका साइज छोटा है, इलेक्ट्रॉन ऐड करेंगे, इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रॉनिक रिपल्शंस की वजह से इलेक्ट्रॉन ऐड ही नहीं कर पाएंगे हम, ठीक है। और यहाँ पे हम इलेक्ट्रॉन ऐड भी कर सकते हैं, उसके पास जगह भी क्या होगा, साइज की वजह से जो हमारी इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रॉनिक रिपल्शंस हैं as compare to fluorine, fluorine less होती है। बस इतनी बात याद रखनी है आपने इन सब में। और ऑक्सीजन की आपने ये बात याद रखनी है, जब एक्सपेरिमेंट वैल्यू उन्होंने देखी तो ऑक्सीजन की सल्फर से तो कम थी ही ड्यू टू साइज, लेकिन बाकी सभी एलिमेंट से भी उनकी कम आई है, ये आपने ट्रेंड याद रखना है। अब मैं आपको एक और बात बताऊं, ये जो हमारा ग्रुप 15 होता है ना, इसकी स्टेबल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होती है। मैंने अभी बताया आपको ये क्या होता था हमारा one S two, two S two and two P three, ऐसे ही three P three, three P four, four P three, five P three, इस तरह से होगी। स्टेबल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की वजह से इसकी electron affinity की वैल्यू लो आएंगी। तो इसकी जो वैल्यूज़ होती हैं इस पूरे ग्रुप की, ये 14 से भी कम होती है और 16 से भी कम होती है, और बाद में इसकी तो बढ़ती ही है। 16 से इस पूरे एलिमेंट की, 16 ग्रुप के एलिमेंट्स की बात करें तो 17 से तो इनकी वैल्यू लेस ही होगी, ठीक है। लेकिन जो हमारा ग्रुप 15 है उसकी वैल्यू इससे भी कम होगी और इससे भी कम होगी due to stable electronic configuration. ये बहुत छोटी-छोटी बातें हैं, प्लीज़ आप इसको नोट डाउन कर लो। चलिए अब क्वेश्चंस करते हैं, मैं यहीं पे कर देती हूँ क्वेश्चंस भी ताकि आपको कंपेयर करने में आसानी हो। चलिए अब आपने बताना है ब्रोमीन, आयोडीन, स्टैट, ओके। अब आपने बताना है nitrogen, sulphur, chlorine and selenium, इनको आपने अरेंज करना है डिक्रीजिंग ऑर्डर में। जल्दी से अरेंज करके बताइए मुझे। Nitrogen, sulphur, chlorine and selenium.
तो देखिए सबसे पहले हमारे जो नाइट्रोजन है ये तो आपको दिख ही रहा है, ये है स्टेबल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, इनकी वैल्यू तो सभी से कम आएंगी। देखो ये हमारा ग्रुप 15 का एलिमेंट है, सल्फर देखो हमारा ग्रुप 16 का है, क्लोरीन देखो हमारा ग्रुप 17 का है, सिलेनियम देखो हमारा ग्रुप 16 का है। ठीक है, ग्रुप्स आपको पता लग गए। अब अब मैं अगर आपसे बात करूं ग्रुप 15 की, तो इनकी वैल्यू सबसे कम होती है, सबसे कम होती है ना, तो इसका मतलब हमारा सबसे कम वैल्यू आएगी नाइट्रोजन की। और क्लोरीन तो आपको पता है हाईएस्ट electron affinity होती है, ये मैं आपको पहले बता चुकी हूँ। ठीक है, तो क्लोरीन की वैल्यू सबसे ज़्यादा आएगी। बचे क्या हमारे बीच वाले टू एलिमेंट्स, एक ये बचा और एक ये बचा। ये दोनों ग्रुप 16 से बिलोंग कर रहे हैं। तो ग्रुप 16 में देखो हमारा ट्रेंड क्या है, हमारा down the group electron affinity कम होती है। अब देखो सल्फर की सबसे ज़्यादा है, सल्फर इसके ऊपर है ना, अगर सही ट्रेंड लिख दूँ यहाँ पे मैं तो ये तो हमारा सबसे नीचे है। ठीक है, सल्फर, सल्फर की सबसे ज़्यादा है, उससे कम है हमारी सिलेनियम की। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा हमारा सिलेनियम, और यहाँ पे आ जाएगा हमारा सल्फर। ओके, सबसे कम हमारे नाइट्रोजन की, उससे ज़्यादा हमारे सिलेनियम की, उससे ज़्यादा हमारे सल्फर की, और सबसे ज़्यादा हमारे क्लोरीन की। ओके, इस टाइप से आपको ट्रेंड फाइंड आउट करने आ सकते हैं। जैसे मैं आपको एक और क्वेश्चन दूँ, देखिए खुद करिएगा जल्दी से, boron, carbon, nitrogen and oxygen, इसको अरेंज करना है आपने डिक्रीजिंग ऑर्डर में, किसकी electron affinity ज़्यादा है। तो चलिए देखते हैं। ये हमारे ग्रुप नंबर 13 का एलिमेंट है, ये 14 का, ये 15 का और ये 16 का। अब अगर ग्रुप्स की बात करूं, सिर्फ हमारा जो नाइट्रोजन है उसकी वैल्यू दोनों से कम है, हमारे 14 और 16 से, का मतलब सबसे कम जो हमारी वैल्यू आएगी वो आएगी हमारे नाइट्रोजन के लिए। उससे ज़्यादा हमें ये पता है कि ऑक्सीजन हमारा इस साइड को अलोंग द पीरियड, मतलब हमारा एंड है electron affinity का, वो हमारा इंक्रीज होता ही है, है ना, सभी से तो वैल्यू इसकी इंक्रीज ही होगी, तो इसका मतलब सबसे ज़्यादा होगा हमारा ऑक्सीजन की। बचा क्या हमारा carbon and nitrogen, carbon and boron. अब हमारे अलोंग द पीरियड हमें फिर से पता है कि हमारी electron affinity की वैल्यू इंक्रीज करती है, तो सबसे कम हमारी होगी इसकी, फिर होगी हमारे ग्रुप 13 की, फिर होगी हमारे ग्रुप 14 की। तो हमारा ट्रेंड आ जाएगा nitrogen, boron, carbon and oxygen. से आप क्वेश्चंस कर सकते हो बहुत सारे कि आपने क्या करना है, जस्ट ग्रुप से उसको रिलेट करना है। यहाँ पे तो हमारे ट्रेंड सेम ही रह रहे हैं, इन सभी की वैल्यूज़ को अगर, अ, हमारे अलग-अलग ग्रुप के एलिमेंट्स हमें दे दें तब तो हम इस टाइप से कंपेयर कर सकते हैं, ये मैंने आपको बता दिया। अगर हमें एक ही ग्रुप की बता दें, दें तब भी मैंने आपको बता दिया कि कैसे करना है। तो इस तरह से वैल्यूज़ को कंपेयर करके आप कर सकते हो। ठीक है, अब जैसे मैंने ये क्वेश्चन दिया, आपको और क्वेश्चन दूँ अगर घर के लिए, आप कमेंट सेक्शन में इसका आंसर दीजिएगा मुझे। जैसे ऑक्सीजन हो गया, सल्फर, क्लोरीन एंड आयोडीन, इनमें से आपको बताना है, डिक्रीजिंग ऑर्डर लगाना है आपने electron affinity का। ओके, किसकी ज़्यादा है किसकी कम है ये आपको बताना है। ऑक्सीजन एंड ओ नेगेटिव में से, ऑक्सीजन एंड फ्लोरीन में से, and oxygen and sulphur में से इनकी आपने बताना है किसकी electron affinity की वैल्यू ज़्यादा आएगी। ओके, जल्दी से बताइए। अब देखिए मैंने आपको बोला था यहाँ पे electron affinity हम फर्स्ट देख रहे हैं, यहाँ पे देखो एक पहले से नेगेटिव है, मतलब एक और हमें इलेक्ट्रॉन ऐड करने से पहले यहाँ पे एक इलेक्ट्रॉन एडेड है, ठीक है। तो इसका मतलब ये क्या है, electron affinity सेकंड वाली है। तो हमेशा जो हमारी सेकंड वाली होती है वो नेगेटिव में आती है, ये हमारी पॉजिटिव में होती है। तो इसका मतलब electron affinity की वैल्यू किसकी ज़्यादा आएगी, हमारे ऑक्सीजन की ज़्यादा आएगी। ओके, अगर मैं बात करूँ ऑक्सीजन एंड फ्लोरीन में से, ये हमारा एक ग्रुप 16 का एलिमेंट है, ग्रुप 17 का एलिमेंट है। ग्रुप 16 के एलिमेंट्स की वैल्यू हमेशा ग्रुप 17 के एलिमेंट्स के वैल्यू के कम ही आते हैं, ये मैंने आपको ऊपर ऑर्डर में बता दिया। तो यहाँ पे फ्लोरीन की हाई electron affinity आएगी, ठीक है। अगर मैं बात करूँ यहाँ पे ऑक्सीजन एंड सल्फर की, ऑक्सीजन एंड सल्फर जो हमारे हैं, एक है हमारा ग्रुप 16 का एलिमेंट, ग्रुप 16 का, मतलब दोनों 16 के एलिमेंट्स ही हैं, ठीक है। और हमें पता है ऑक्सीजन की electron affinity होती है अपने एलिमेंट से सभी से कम होती है, तो ऑब्वियसली हमारा सल्फर की सबसे ज़्यादा होगी, ऑब्वियसली सल्फर की वैसे भी ज़्यादा होती है, ठीक है। इस टाइप से आप बहुत सारे क्वेश्चंस कंपेयर कर सकते हो, अपने बुक में देखना, बहुत सारे क्वेश्चंस आपको दिए होंगे तो क्वेश्चंस आप कर सकते हो। ओके, आज के लिए हम इतना करते हैं, नेक्स्ट में हम करेंगे इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या होती है उसको एक्सप्लेन करेंगे, उसकी एप्लीकेशंस देखेंगे। आज के लिए इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई होगी तो उसको लाइक करना, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर कर दिया करो प्लीज़, और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और नोट्स मैं लिंक में दे दूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में।